एक व्यक्ति अपनी जिंदगी में बहुत धनी इंसान बनना चाहता था और उसकी वजह से वो एक साथ बहुत सारे काम करने लगा जिसके कारण वो बहुत सारे कामों में उलग जाता था और उसकी वजह से धीरे धीरे उसकी यादाश्ट कमजोर होने लग गई वो जरूरी बातों को भी भूल जाता था और धीरे धीरे उसकी वो भूलने की बिमारी बहुत ज़ादा बढ़ गई वो हर बात को थोड़ी सी ही देर में भूल जाता था एक दिन उसकी तबिएत बहुत खराब हो गई उसके पेट में बहुत दर्ध होने लगा पुराने समय की बात है उस समय डॉक्टर्थ होते नहीं थे वैद्य होते थे तो वो व्यक्ति वैद्य के पास गया वैद्य ने उस व्यक्ति से पूछा तुम्हें क्या हुआ है वो व्यक्ति कहने लगा कि मेरे पेट में बहुत दर्द है तो वैद्य ने उससे सारी बात जानी फिर वैद्य को बता चला ये इंसान काम में बहुत जादा उलजा हुआ है और उल्टा सीधा कुछ भी खा लेता है तो उस वैद्य ने उस वैद्य से कहा कि तुम्हारे पेट में जो दर्द है वो गलत खान पान के कारण है इसलिए अब थोड़े दिन के लिए तुम सिरफ खिचडी खाना उस व्यक्ति ने कहा ठीक है अब मैं खिचडी खाऊंगा लेकिन फिर उस व्यक्ति ने वैद्य से कहा कि मुझे भूलने की भी बिमारी है कहीं ऐसा ना हो कि घर पहुचते पहुचते में ये ही भूल जाओं कि मुझे क्या खाना है तो वैद्य ने उससे कहा आप बिल्कुल भी चिंता मत करो आप यहां से लेकर के अपने घर तक खिचडी खिचडी बोलते जाओ जिससे ये नाम आपको भूलेगा नहीं उस व्यक्ति ने कहा ये आइडिया सही है मैं पूरे मार्ग में खिचडी खिचडी बोलता भगा रहा था लेकिन तब ही उसने सुना कि कोई व्यक्ति ये कह रहा है कि खाचिडी खाचिडी उसकी इस बात को सुनकर किसान को बहुत गुसा आया किसान ने उस व्यक्ति को डाटते हुए कहा कि ये तुम क्या कह रहे हो उस व्यक्ति ने कहा मैं कह रहा हूँ खाचिडी तो किसान ने कहा, तुम्हें जरा भी अकल नहीं है, तुम देख नहीं रहे, मैं अपने खेश से चडियाओं को भगा रहा हूँ, और तुम उन्हें खाने के लिए बुला रहे हो, तो वो व्यक्ति बोला, मुझे तो वैद्या ने कहा है, किसान ने कहा, किसी ने भी कहा हो, ले कि मार्ग में एक शिकारी चडियाओं को फसा रहा था, जब उसने ये सुना, कि ये व्यक्ति उर्चडी उर्चडी कह रहा है, तब उससे बहुत गुसा आया, और उस शिकारी ने इस व्यक्ति को जोर से ठपन मारी, और उसे डाटने लगा, कि ये तुम क्या कह रहे हो, मैं इतनी मुश्किल से चडियाओं को फसा रहा हूँ, और तुम कह रहे हो, उर्चडी, उस व्यक्ति ने कहा, मैं क्या करूँ, मुझे वैद्ध ने कहा है, तो उस व्यक्ति ने कहा, किसी ने भी कहा हो, लेकिन अब तुम ये मत कहना, फिर उस व्यक्ति ने पूछा कि मैं अब क लेकिन थोड़ी देर बाद मार्ग में कुछ चोर चोरी का धन लेकर के भाग रहे थे और जब उन्होंने ये सुना कि एक व्यक्ति ये कह रहा है आते जाओ और पिंजरे में फस जाओ ये हमें फसाना चाहता है ये हमें पुलिस को पकड़वाना चाहता है उन चोरों ने इस व व्यक्ति यही कहने लगा इसे छोड़कर आओ और दूसरा लेकर आओ वो व्यक्ति ऐसे कहते हुए जाही रहा था कि मार्ग में कुछ लोग किसी मृत्व्यक्ति को शम्शान ले जा रहे थे और जब उन्होंने ये सुना कि इसे छोड़कर आओ और दूसरा लेकर आओ ये तो उन सारे लोगों को बहुत बुशाया, उन लोगों ने इस व्यक्ति को बहुत फटकार लगाई, कि हमारे गाउं का मुखिया मर गया है, इतना भला आदमी मर गया, और तुम ये कह रहे हो, कि इसे छोड़ कर आओ और दूसरा ले कर आओ, तुमने मजाग समझ के रखा आए वो थोड़ा ही आगे चला था, कि मार्ग में किसी की बाराद गुजर रही थी, और जब लोगों ने ये सुना, कि ऐसा किसी की भी साथ ना हो, तो उन सब लोगों ने इसे बहुत डाटा, कुछ लोगों ने तो उसे मारा भी, कि हमारे घर में इतना खुशी का माहूल है, शा लगता है, तो उन बारातियों ने कहा, अब तुम यह कहना, कि ऐसा घर घर में हो, अब वो व्यक्ति यही कहने लगा, कि ऐसा घर घर में हो, अभी वो थोड़ा चला ही था, कि मार्ग में कहीं आग लग गई थी, और सब लोग उस घर की आग भुजाने में लगे थे, और कुन कह रहा है जब उन्होंने इस व्यक्ति को देखा तो उसे बहुत मार लगाई लगता है तूने ही यहां पर आग लगाई है तभी तू कह रहा है कि ऐसा घर-घर में हो व्यक्ति भोला मैं तो किसी को यहां जानता भी नहीं मैं क्यों आग लगाऊंगा मुझे तो वैद्य लोगों ने कहा कि अब तुम यह बात कभी मत कहना तो उस व्यक्ति ने पूचhmen आप ही बता दो कि मैं क्या कहूं फिर उन सारे लोगों ने मिलकर इस व्यक्ति से कहा अब तुम यह कहना कि हे भगवान इस आग को भुजादो अब वह ऐसे कहता ही जा रहा था कि vind सर्फ 50 मार और उससे कहने लगा कि खबरदार जो अब तुमने ये बात दोबारा कही, अगर तुमने ये बात अब दोबारा कही, तो मैं तुमारी खिचडी निकाल दूँगा, और ये खिचडी शब्द को सुनते ही उस व्यक्ती को सब याद आ गया. कि यही तो वो शब्द है जो मुझे वैद्दे ने कहा था फिर वो व्यक्ति चिला के कहने लगा कि हाँ खिचडी यही मुझे वैद्दे ने कहा था फिर वो व्यक्ति मनी मन सोचने लगा कि मैं सिरफ एक शब्द को भूलाऊं तो मुझे इतनी मार मिली है कि जो लोग जिन्दगी को ही जीना भूल गए हैं जो लोग खुश रहना भूल गए हैं जो लोग हसना भूल गए हैं जो लोग जिन्दगी की हर जरूरी बात को भूल गए हैं उन लोगों को उल्जनों की परिशानियों की कितनी मार मिलती होगी ये कहानी भी हमारी ही जिन्दगी से जुड़ी है हम भी जिन्दगी की दौड में जो जरूरी बाते हैं उन्हें भूल जाते हैं जो हमें करना चाहिए उन्हें नहीं करते हैं और बदले में हमें उल्जनों की, तकलिफों की, परिशानियों की मार मिलती ही रहती है दुख मिलता ही रहता है अगर हम भी अपनी जिन्दगी में ध्यान करना ना भूले अध्यात्म से जुड़े रहे जो चीजे जिन्दगी में हैं उन्हें करना ना भूले जिन्दगी में खुश रहना ना भूले जो चीजे हमारी जिन्दगी के लिए बहुत जादा जरूरी है उन्हें कभी भी कल पर ना टाले अपने जिन्दगी की खुशियों को कल पर ना टाले बल्कि अपनी जिन्दगी की खुशियां हमें आज में ही जीनी चाहिए झाल झाल